जालो अब मैं बताती हूं ते वू लिव की बजाए दोज वू लिव इन ग्लास हाउसेज होगा यह कहावत है यहां रूल की कोई बात नहीं है जिनके खुद के गर्शेश होगे हो यह को कहता है दूसरों को कहने से पहले अपने गिरेबान में हाकूँ इस वन ओफ देश्ट देखते ही हम समझ गए वह नहीं आएगा यह बात तो सही है पर रिलेटिव प्रोणाउन अपने से पहले वाले के हिसाब से वह लेता है न तो राइटर्स के हिसाब से क्या होना चाहिए है वह होना चाहिए यू एंड ही ट्राइड जब सेकंड और का आई जाएगा वोशेशन यानी माय और यूर हिसर किसके हिसाब से लगाएं दो लोग होने पर सके फ़र्स्ट परसन जब तक है 1st के हिसाब से 1st नहीं है तो सिकंड के हिसा आप से से दो नाउन जुणे और आटिकल एक पे आए तो वो किसी एक को दिखाता है और एक को दिखाएगा तो यहां singular होना चाहिए प्लिरल नहीं है यह देखो ब्लंडर होता है बहुत बड़ा गपला तो यह बुरी बात है और बुरी बात में सीक्वेंस 2,3,1 नहीं होता क्लास याद करो बुरी बात में होता है 1,2,3 तो इसे कट करना था 1,2,3 करना था I, you and he